Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। D.A.V स्कूल अलग अलग जगह से अलग अलग लोकेशन से वैकेंसीज आ रही हैं, तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं डिटेल्स देखकर अप्लाई कर सकते हैं। Post graduate teacher, train graduate teacher, PRT और एनटीटी की वैकेंसीज हैं। फ्रेशर इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसमें इमेज जो एडवर्टीजमेंट है, विज्ञापन है, जिसकी इमेज आपके साथ वीडियो में शेयर की जा रही है, वो थोड़ा ब्लर है, मतलब क्लैरिटी इतनी नहीं है क्योंकि अभी ऐड जैसा आता है वैसा। तो मैं आपको रीड करके बता देती हूँ जॉब लोकेशन वगैरह, कैसे अप्लाई करना है, कब से कब तक एप्लीकेशन करनी है, क्या क्या पोस्ट है, क्वालिफिकेशन, ये सारी डिटेल्स। तो स्कूल की वेबसाइट पर तो नहीं है कुछ भी, स्कूल की वेबसाइट पे फॉर्म भी नहीं है और फॉर्म के लिए ऑफिस जाना पड़ेगा, रिसेप्शन वगैरह, स्कूल के जो ऑफिस है, रिसेप्शन है, वो विजिट करनी होगी। तो ये स्कूल की वेबसाइट है। एडवर्टीजमेंट चेक कर लेते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जैसे मैंने आपको बताया कि इमेज बहुत क्लियर नहीं है, पेपर में अच्छा नहीं आया इमेज, बट D.A.V में बहुत लोग काम करना चाहते हैं। D.A.V की जॉब सबसे पहली चीज़ तो होती है ना कि पहले तो वो कॉन्ट्रैक्ट पर ही रखते हैं दो तीन साल, जो नॉर्मल नॉमिनल सैलरी उस पर रखते हैं, फिर दो तीन साल जो कंटिन्यू करते हैं उनको कुछ कैंडिडेट को परमानेंट कर देते हैं, पे स्केल भी देते हैं, पर शुरू में तो कॉन्ट्रैक्ट पर ही रखते हैं। वो चाहे भले बोल दे कि परमानेंट है, ये है वो है, बट शुरू में कॉन्ट्रैक्चुअल ही रहता है। हाँ, लेकिन एक चीज़ अच्छी है D.A.V में कि ट्रांसफरेबल जॉब रहता है फीमेल्स के लिए, जिनके स्पाउस या आ, आ, मतलब जिनको ट्रांसफ़र वगैरह की रिक्वायरमेंट रहती है, तो उनके लिए D.A.V हर जगह ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी ट्रांसफ़र देती है। ये एक अच्छी चीज़ है D.A.V में। तो post graduate teacher biology, physics, political science, TGT में Sanskrit, Hindi, social science, art, music, physical education. Primary teacher में जनरल, जनरल में तो कोई भी अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ पास है ना, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स किसी से भी ट्वेल्थ पास है, डिप्लोमा है, DElEd, DEd, BEd, BLEd जो भी उसके साथ अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इंग्लिश, साइंस, मैथ्स सब्जेक्ट भी है, एनटीटी एंड NURSE टीचर की भी वैकेंसीज है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि एडवर्टीजमेंट जो है ना, Sarla Chopra D.A.V public school Noida Uttar Pradesh से वैकेंसीज आई हुई हैं। तो यहाँ से इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी अपडेट नहीं है, आज न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ है। तो अब शुरू से देख लीजिए कि क्या क्या है और क्वालिफिकेशन वगैरह। Sarla Chopra D.A.V public school, senior sorry sector 56 Noida और Chitragupta road new Delhi, managed by D.A.V CMC, session 2024-25 के लिए। तो नोएडा उत्तर प्रदेश में applications are invited from second April, मतलब आज वीडियो बन रही है दो अप्रैल को, तो सेकेंड अप्रैल से लेके ट्वेंटी अप्रैल, बीस अप्रैल के बीच में। सीबीटी क्वालिफाइड कैंडिडेट, जो कैंडिडेट सीबीटी एग्जाम इस बार दिए, अपीयर हुए और क्वालिफाई हो गए। सीबीटी एग्जाम हुए थे, मैंने अपने चैनल पे नहीं डाला था बिकॉज D.A.V ने all over India CBT exam conduct कराया क्योंकि उसकी वैलिडिटी सिर्फ वन ईयर के लिए थी।
और ऑलरेडी सीटेट एस्टेट होता रहता है हर स्टेट में, हर स्टेट के लिए टीचर बनने के लिए सीटेट भी है, एस्टेट भी है, तो फिर सीबीटी मुझे लगा कि इसकी ज़रूरत नहीं है, अननेसेसरी ये कैंडिडेट्स पे एक और बर्डन होगा, इसलिए मैंने अपने चैनल पर तो प्रमोट नहीं किया था और शायद नेक्स्ट ईयर भी ना करूँ इसको प्रमोट। लेकिन कुछ कैंडिडेट, जो भी कैंडिडेट इसमें आ, इसके वैलिडिटी भी सिर्फ वन ईयर है, फिर नेक्स्ट ईयर आप अगर इस साल आपको जॉब नहीं लगती है तो फिर नेक्स्ट ईयर आपको फिर से सीबीटी देना होगा, थर्ड ईयर फिर देना पड़ेगा। तो जितने साल आप डीएवी में जॉब नहीं मिलती और करना चाहते तो बार बार एग्जाम देते रहना होगा, इसलिए मुझे ये सही नहीं लगा और मैंने इसकी प्रमोशन नहीं की थी। तो सीबीटी जिन्होंने क्वालिफाई किया वही अप्लाई करेंगे सेकेंड अप्रैल से लेकर ट्वेंटी अप्रैल के बीच में। तो सीबीटी क्वालिफाई अगर किया है आपने तो फिर जो भी PGT TGT एलिजिबिलिटी उस समय आपने चेक की होगी, उसी बेसिस पर आप अपियर हुए होंगे, तो वही एलिजिबिलिटी यहाँ भी होगी। Primary teacher general English science, nursery teacher nurse की। एस्टेट एंड या फिर सीटेट तो चाहिए TGT एंड PRT पोस्ट के लिए। फाइनल सिलेक्शन के लिए रिटन टेस्ट नहीं होगा क्योंकि ये तो हो ही गया, डेमो होगा और पैनल इंटरव्यू होगा। तो आप अगर सीबीटी एग्जाम क्वालिफाई कर गए तो पीईसी सर्टिफिकेट होगा, वो वेरिफिकेशन होगी। Submit application at the school reception along with, अब स्कूल की वेबसाइट पर तो कोई फॉर्म अवेलेबल नहीं है, एक दो दिन में अगर आ जाता है तो आप चेक कर सकते हैं। तो जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है उनको स्कूल ही विजिट करना पड़ेगा, वहाँ से फॉर्म रिसीव करना होगा। फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म रिसीव करेंगे आप, स्कूल जाएंगे वर्किंग डेज में सेकेंड अप्रैल से ट्वेंटी अप्रैल तक के बीच में किसी भी दिन वर्किंग डेज में, सैटरडे संडे छोड़ के, हॉलीडेज छोड़ के किसी भी दिन आप स्कूल रिसेप्शन विजिट करेंगे, वहाँ से एप्लीकेशन रिसीव करेंगे, उसमें फोटोग्राफ पेस्ट करेंगे, फिल करेंगे फॉर्म को। जो फोटो कॉपीज़ हैं tenth onwards passing certificate marksheet, वो फोटो कॉपीज़ आप लगाएंगे और फिर वो फॉर्म आप एक एनवेलप में रख के उसको सील करके फिर उस पर अपना एड्रेस, नाम, application for the post of ये सब करके फिर से स्कूल रिसेप्शन में ही सबमिट करेंगे। इनकम्प्लीट स्कूल वेबसाइट, इन्होंने बोला है कि स्कूल वेबसाइट पे फॉर्म अवेलेबल है, बट मैंने चेक किया स्कूल वेबसाइट पर अभी तक तो कोई फॉर्म नहीं आया। मैं लिंक दे देती हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अभी तक तो कोई फॉर्म नहीं है।